प्रिय शिक्षार्थियों, मैं ज्योति कौशिक मेनन स्वागत करती हूँ आप सभी का आज के इस अंक में। आज हम जानेंगे प्रशिक्षण, क्योंकि जब चयनित व्यक्ति संस्था में कार्य कर रहे होते हैं तो समय के साथ-साथ उन्हें कुछ अपने आप को बदलने की भी आवश्यकता पड़ सकती है, क्योंकि जो समाज है परिवर्तनशील है, उसमें तकनीकी बदलाव आने का भी जो पॉसिबिलिटी जो है इसकी होती है। तो आइए जान लेते हैं कि प्रशिक्षण की परिभाषा क्या है। एक विशेष कार्य को करने के लिए कर्मचारी के ज्ञान और कौशल में वृद्धि करने के कार्य को ही हम प्रशिक्षण कहते हैं। प्रशिक्षण वह प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा कर्मचारियों में किसी विशेष कार्य को करने हेतु उनके ज्ञान एवं निपुणता में वृद्धि का प्रयास किया जा सके। क्योंकि कार्य को हम जब करते रहते हैं तो हमारा ज्ञान सीमित हो जाता है, परंतु कौशल को किस प्रकार बढ़ाया जाए, अपने कार्य को और बेहतर तरीके से किस प्रकार किया जाए, इसको ही सीखने का जो कार्य है वो प्रशिक्षण कहलाता है। आइए जान लेते हैं कि प्रशिक्षण की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। पहला कि प्रशिक्षण पर खर्च जब किया जाता है तो उसे खर्च ना मानकर उसे निवेश माना जाए, उसे बर्बादी या अपव्यय नहीं माना जाए। दूसरा, सतत प्रक्रिया है, अर्थात यह निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। जब तक व्यक्ति कार्य करता रहता है तब तब उसे प्रशिक्षण की आवश्यकता होती रहती है। जब भी व्यापार में कोई परिवर्तन होता है तो प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है और व्यापार में परिवर्तन लगातार होते रहते हैं, इसीलिए प्रशिक्षण को एक सतत प्रक्रिया कहा गया है। इसके अलावा यदि हम देखें तो संगठन और कर्मचारियों दोनों के लिए ही प्रशिक्षण फायदेमंद साबित होता है, क्योंकि संगठन कम लागत पर अधिक उत्पादन के अपने सपने को साकार कर सकता है और दूसरी ओर कर्मचारियों की बढ़ी हुई दक्षता उन्हें कम समय में अधिक और गुणात्मक रूप से बेहतर वस्तुओं का उत्पादन करने में सक्षम बनाती है और इस प्रकार अधिक मजदूरी अर्जित करती है। अतः किसी विशेष कार्य से संबंधित जो प्रशिक्षण यदि दिया जाता है तो इससे संगठन एवं कर्मचारी दोनों के लिए ही फायदा होता है। इसके अलावा हम जानें कि कुछ व्यक्ति प्रशिक्षण एवं विकास में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आइए जान लेते हैं कि प्रशिक्षण एवं विकास दो अलग-अलग चीज़ें हैं। प्रशिक्षण तथा विकास कर्मचारियों के वर्तमान तथा भविष्य के निष्पादन स्तर को सुधारने का एक प्रयास है, ताकि कर्मचारी बेहतर से बेहतर कार्य कर सके, उनकी परफॉर्मेंस अर्थात निष्पादन स्तर, परफॉर्मेंस लेवल को सुधारने का कार्य प्रशिक्षण एवं विकास के माध्यम से होता है। इसमें प्राय कर्मचारियों को सिखाने के द्वारा उनकी योग्यता को भी बढ़ाने का प्रयास किया जाता है। ऐसा अधिकतर कर्मचारियों की अभिवृत्ति या दृष्टिकोण को बदलकर या फिर उसके कौशल तथा ज्ञान को बढ़ाकर किया जाता है। अब प्रशिक्षण तथा विकास की आवश्यकता क्या है, तो हम जान लें कि जब कार्य सरल होते थे तब आसानी से सीखे जा सकते थे, परंतु बदल, जैसे कि हमने अभी आपको बताया कि व्यापार में तकनीकी परिवर्तन होते रहते हैं। पुराने समय में तकनीकी परिवर्तन कम मात्रा में होते थे तथा वह व्यापार को कम प्रभावित करते थे, परंतु अब तकनीकी परिवर्तनों से व्यक्ति पर, कार्य करने की शैली पर बहुत ही प्रभाव पड़ता है। पुराने समय में कर्मचारियों को अपनी कुशलता बढ़ाने, अपने कौशलों का परिवर्तन करने की आवश्यकता कम पड़ती थी, परंतु अब जैसे-जैसे कार्य अधिक जटिल होते जा रहे हैं तो कर्मचारियों के प्रशिक्षण का महत्व भी बढ़ गया है। संगठन को क्या लाभ हो सकते हैं, ये हम जान लें कि जब संगठन या कोई संस्था अपने कर्मचारियों को प्रशिक्षण देती है तो संगठन क्या लाभ अर्जित करती है। प्रशिक्षण एक व्यवस्थित अधिगम या सीखने की प्रक्रिया होती है जो बार-बार गलती करके सीखने वाली विधियों से हमेशा ही बेहतर होती है, जिसके कारण पैसा तथा प्रयास दोनों का ही नुकसान होता है। क्योंकि यदि किसी अनट्रेन्ड व्यक्ति को कार्य करने के लिए दिया जाएगा तो वो सामान भी खराब करेगा, मशीन भी खराब करेगा, समय भी खराब करेगा, तो हर चीज़ का नुकसान होगा। जबकि संगठन यदि उसे प्रशिक्षण दे देता है तो उसे कार्य करना आ जाता है और इस प्रकार की जो वेस्टेज है, जो नुकसान है, उसकी बचत होती है। प्रशिक्षण कर्मचारियों की उत्पादकता दोनों ही प्रकार की मात्रा और गुणवत्ता को बढ़ाता है, जिससे कि संगठन को जो है लाभ में वृद्धि होती है।
इसके अलावा प्रशिक्षण भविष्य के प्रबंधकों को तैयार करने का कार्य करता है। इससे क्या होता है कि जो आकस्मिक संकट आता है कि भाई अब मैनेजर नहीं है, उस समय काम कौन संभाले, तो जब पहले से ही प्रशिक्षित व्यक्ति होता है तो आकस्मिक संकट की स्थिति को संभालने का कार्य बखूबी किया जा सकता है। इसके अलावा जो प्रशिक्षण है वो कर्मचारियों के मनोबल को भी बढ़ाता है तथा अनुपस्थिति को भी कम करता है, क्योंकि जब आप काम करते हैं और आपको काम करना नहीं आता है तो आपका कार्य पर जाने का मन भी नहीं करता है। परंतु यदि हम प्रशिक्षित होंगे तो हमारा कार्य में मन भी लगेगा और हम छुट्टी भी कम करेंगे। कर्मचारियों के संस्था छोड़ने की दर को भी जो प्रशिक्षण है वो कम करता है, क्योंकि जब हम पहले से ट्रेंड होते हैं, हमें बार-बार प्रशिक्षण मिल रहा है, तो कुछ नया सीखने के उद्देश्य से जो व्यक्ति कार्य कर रहा होता है उसे यदि प्रशिक्षण दिया जाए तो उसकी संतुष्टि बनी रहती है। जबकि जब कुछ नया सीखने को नहीं मिलने तो कर्मचारी का मन होता है कि इस संस्था को छोड़कर मैं किसी दूसरी संस्था को, दूसरे संगठन को ज्वाइन कर लूँ। तो इसमें जो संस्था छोड़ने की दर है वो कम होती है, जिससे बार-बार चयन प्रक्रिया का जो खर्च है संगठन का बचता है और संगठन को लाभ की प्राप्ति होती है। यह तेजी से परिवर्तित होते हुए तकनीकी तथा आर्थिक वातावरण से भी प्रभावपूर्ण प्रतिक्रिया प्राप्त करने में सहायक होता है। तो हमने जाना कि संगठन को प्रशिक्षण के क्या लाभ हैं। अब हम जान लेते हैं कि प्रशिक्षण के कर्मचारियों को क्या लाभ हो सकते हैं। पहला, कि प्रशिक्षण के कारण कौशल तथा ज्ञान में सुधार व्यक्ति की जीवन वृत्ति को भी बेहतर बनाता है। कार्य का बेहतर निष्पादन व्यक्ति के अधिक कमाने में भी सहायक होता है, क्योंकि जब हम काम करते हैं, सीख लेते हैं प्रशिक्षण के माध्यम से, तो हमारी जो निष्पादन स्तर है, परफॉर्मेंस लेवल जो हमारा होता है, वो डेफिनेटली इम्प्रूव होता है, उसमें सुधार होता है। प्रशिक्षण के कारण जो कर्मचारी हैं वो मशीनों को कुशलतापूर्वक चला सकते हैं और इससे दुर्घटनाओं से बचाव भी कर सकते हैं, क्योंकि यदि दुर्घटना हुई तो कर्मचारी का अपना नुकसान होता है, संस्था का तो होता ही होता है, लेकिन हो सकता है उसे भी कोई चोट लग जाए। लेकिन जब उसे सही ढंग से काम करना आता है तो वो दुर्घटनाओं से बचाव करने में सक्षम बन जाता है।
इसके अलावा जो प्रशिक्षण है वो कर्मचारियों के संतोष तथा मनोबल को भी बढ़ाता है। जब एक वातावरण में हम अपने कार्य को बेहतर रूप देते हैं तो हमारी संतुष्टि होती है, हम, हमारे अंदर एक कॉन्फिडेंस आता है कि वाह, हम काम को बेहतर तरीके से कर सकते हैं। तो हमने जाना कि कर्मचारियों को क्या लाभ है। अब हम ये जान लें कि प्रशिक्षण क्या है। प्रशिक्षण कोई भी ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा कर्मचारियों की क्षमता, कौशल तथा योग्यता को बढ़ाया जा सकता है। यह नए कौशलों को सीखने की प्रक्रिया तथा अपने ज्ञान को प्रयोग में लाने की तकनीक होती है। यह कर्मचारियों के वर्तमान कार्य निष्पादन में सुधार लाती है और उन्हें अन्य किसी भी नए कार्य करने के लिए तैयार करती है। इससे संबंधित एक विषय और है जिसे शिक्षा कहा जाता है, एजुकेशन। तो ये ऐसी आपस में मिली-जुली टर्म्स हैं जिन्हें हमें जानना ज़रूरी होता है। शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया होती है जो कर्मचारियों के ज्ञान तथा बोध को बढ़ाती है। शिक्षा का जो क्षेत्र है वो प्रशिक्षण से बहुत ही विस्तृत होता है। शिक्षा मन और चरित्र के गुणों और बुनियादी सिद्धांतों की समझ भी प्रदान करती है तथा विश्लेषण, संश्लेषण और वस्तुनिष्ठा की क्षमताओं का विकास करती है। प्रशिक्षण का प्रयोग संगठन के लक्ष्यों के लिए ज़्यादा होता है, अधिक होता है। विकास क्या है? डेवलपमेंट जिसे हमें हम कह रहे थे, तो विकास से तात्पर्य सीखने के सुअवसरों के निर्माण से होता है जो कर्मचारियों के विकास में सहयोग देते हैं। विकास न केवल उन क्रियाओं को सम्मिलित करती है जो कार्य के निष्पादन में सुधार लाती हैं, परंतु उनको भी जो उनके व्यक्तित्व का विकास करें, परिपक्वता तथा अपने संभावित कौशलों के अर्जन में भी सहायता करें, ताकि न केवल वे अच्छे कर्मचारी बन सकें बल्कि एक बेहतर इंसान बन सके। अब जान लेते हैं कि प्रशिक्षण एवं विकास में क्या अंतर होता है। प्रशिक्षण ज्ञान तथा कौशल को बढ़ाने की एक प्रक्रिया होती है, वरन विकास एक सीखने तथा विकास की एक प्रक्रिया होती है। ट्रेनिंग यह कर्मचारियों को बेहतर कार्य निष्पादन के लिए समर्थ बनाती है, जबकि विकास कर्मचारियों को पूर्ण रूपेण के लिए योग्य बनाती है। प्रशिक्षण का क्षेत्र सीमित होता है, जबकि विकास का क्षेत्र विस्तृत होता है। प्रशिक्षण एक कार्य आधारित प्रक्रिया होती है, किसी एक विशेष कार्य को आयाम देने के लिए, कार्य को पूरा करने के लिए केंद्रित होती है, जबकि विकास जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया होती है। इसे जीवन वृत्ति आधारित प्रक्रिया हम कहते हैं।
जो प्रशिक्षण है वो कार्य केंद्रित है, जबकि विकास जो है वो व्यक्ति केंद्रित होता है। तो एक उदाहरण ले लेते हैं जिससे हम प्रशिक्षण और विकास में बेहतर तरीके से अंतर स्पष्ट कर सकें। जैसे कि एक लेखाकार को लेखा जोखा कार्य के लिए नया सॉफ्टवेयर सीखने के लिए भेजा जाता है, ताकि वो बहुत बेहतर तरीके से पुस्तकों को तैयार कर सके, खाता पुस्तकों को सटीक रूप दे सके। इसी को प्रशिक्षण कहते हैं। परंतु यदि उसे अपने प्रेरक और वैचारिक कौशल में सुधार करने के लिए उन्मुखी कार्यक्रम के लिए भेजा जाता है तो उसे हम विकास कहेंगे। अब हम जानेंगे कि नियुक्तिकरण के विषय में प्रशिक्षण विधियाँ कौन सी हैं। नियुक्तिकरण में प्रशिक्षण विधियों के बारे में हम जानेंगे। प्रशिक्षण क्या है? प्रशिक्षण एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा विशिष्ट कार्य करने के लिए कर्मचारियों की योग्यता, कौशल और क्षमताओं को बढ़ाया जाता है। तो अब जान लेते हैं प्रशिक्षण विधियों के वर्गीकरण के बारे में। तो दो प्रकार से हम प्रशिक्षण विधियों को वर्गीकृत कर सकते हैं। On the job training methods अर्थात कार्य पर रहकर सीखना, और दूसरा off the job training method जिसमें कार्य से हटकर प्रशिक्षण विधियाँ। तो कार्य पर रहकर सीखा जाता है नंबर एक प्रशिक्षणार्थी कार्यक्रम के तहत, दूसरा संयुक्त या स्थानबद्ध प्रशिक्षण के रूप में, और तीसरा है प्रेरण या अभिविन्यास प्रशिक्षण के रूप में। जबकि कार्य से हटकर हम सीखते हैं वेस्टिबुलर ट्रेनिंग माध्यम से। तो आइए एक एक करके इनके बारे में हम जान लेते हैं। ऑन द जॉब प्रशिक्षण विधियाँ वे विधियाँ होती हैं जिनका उपयोग कार्यस्थल पर रह करके किया जाता है। जब कर्मचारी वास्तव में काम करते हैं, कार्य को करते हुए सीखना ही तात्पर्य है कार्यस्थल प्रशिक्षण। इसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे प्रशिक्षणार्थी कार्यक्रम। प्रशिक्षणार्थी कार्यक्रम उच्च स्तर के तकनीकी कौशल प्राप्त करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। प्रशिक्षणार्थी कार्यक्रमों में प्रशिक्षुकों को एक मास्टर कर्मचारी के मार्गदर्शन में सीखना होता है। अर्थात जब आपको कार्य करना सीखना है तो आपको, मान लीजिए आप इंजीनियर बन रहे हैं, तो आप में जो आपका वर्क एटमॉस्फेयर है, जो कार्य का वातावरण है, आप वहीं जाकर सीखें। आपने देखा भी होगा कुछ जब आप विद्यालय में पढ़ रहे हैं तो टीचर्स जो हैं वो आपके पास आते हैं, तो वो टीचर ट्रेनिंग के लिए आते हैं। वो एक्चुअली विद्यालय में आ कर के विद्यार्थियों को पढ़ा करके तकनीकी कौशल प्राप्त करते हैं।
प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन, लौह श्रमिक जैसे कुशल नौकरियों में प्रवेश करने के इच्छुक लोगों को अक्सर प्रशिक्षणार्थी प्रशिक्षण से गुजरना पड़ता है। इन शिक्षार्थियों को एक समान अवधि का प्रशिक्षण दिया जाता है, जिसमें तीव्र तथा मंद गति से सीखने वाले शिक्षार्थियों को एक साथ ही रखा जाता है और वे कार्य करते हुए एक दूसरे से भी सीखते हैं। दूसरा है संयुक्त स्थानबद्ध प्रशिक्षण। यह एक प्रशिक्षण का ऐसा संयुक्त कार्यक्रम होता है जिसमें शैक्षणिक संस्थान और व्यावसायिक फर्म एक दूसरे को सहयोग करते हैं। जो भी चयनित उम्मीदवार होता है वो एक निश्चित अवधि के लिए शैक्षिक संस्था में नियमित अध्ययन करता है। वे व्यवहारिक ज्ञान और कौशल प्राप्त करने के लिए किसी कारखाने या कार्यालय में भी काम करते हैं। आप समाज से इसके बेहतर उदाहरण देख करके इस प्रशिक्षण विधि को बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। यह पेशेवर पाठ्यक्रमों के छात्रों के लिए उपयुक्त होता है, जैसे कि सीए चार्टर्ड अकाउंटेंट या फिर MBA masters of business administration, engineers या मेडिकल आदि। इस प्रशिक्षण का जो मुख्य उद्देश्य होता है वो सैद्धांतिक के साथ साथ व्यवहारिक ज्ञान प्रदान करना भी होता है। आपने देखा होगा कि जब आप डॉक्टरी इलाज के लिए डॉक्टर के पास जाते हैं तो एक सीनियर डॉक्टर होता है जो आपको प्रिस्क्रिप्शन देता है, डायग्नोज करके दवाई लिखता है, जबकि उसके साथ दो लोग और बैठे होंगे जो सिर्फ यह देखते हैं कि यह कार्य किस प्रकार सीनियर के द्वारा किया जा रहा है, तथा वे पढ़ते हुए जो विद्यार्थी के रूप में जो डिग्री कोर्सेज में पेशेवर पाठ्यक्रमों के छात्र होते हैं वे व्यवहारिक रूप देखने के लिए हॉस्पिटल्स में भेजे जाते हैं या चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑफिसेज में भेजे जाते हैं या अलग-अलग जो भी पेशेवर पाठ्यक्रम है उसके अनुरूप ही उनका कार्यस्थल डिसाइड होता है और उन्हें वहाँ पर व्यवहारिक ज्ञान प्रदान किया जाता है। प्रेरण या अभिविन्यास प्रशिक्षण। अभिविन्यास प्रशिक्षण एक प्रकार का ऐसा प्रशिक्षण होता है जो किसी नए कर्मचारी को एक संगठन में उसके कार्य, लोगों, परिवेश आदि से परिचित कराकर शीघ्र समायोजित होने में सहायता करता है। इस तरह के प्रशिक्षण की अवधि कुछ घंटों से लेकर कुछ दिनों तक हो सकती है। इससे तात्पर्य एक चयनित कर्मचारी को नए संगठन में उसका परिचय कराने से होता है, ताकि वह ये जान ले कि जहाँ उसे काम करना है उसका वातावरण कैसा है।
इसके अलावा अभिविन्यास प्रशिक्षण, जिसे हम ओरिएंटेशन भी कहते हैं, एक नए कर्मचारी को एक कंपनी की सभी रणनीतियों, निष्पादन स्तरों आदि का संक्षिप्त परिचय देती हैं। तो ये सब हमने जाना कि कार्य पर रहकर कौन-कौन सी प्रशिक्षण विधियों का इस्तेमाल किया जाता है, कार्य पर रहकर किस प्रकार कार्य करने की विधियों से रूबरू हुआ जाता है। अब हम जानेंगे कि कार्य से हट करके प्रशिक्षण किस प्रकार दिया जाता है, जिसे हम ऑफ द जॉब प्रशिक्षण विधि भी कहते हैं। ऑफ द जॉब प्रशिक्षण विधियों का उपयोग कार्य के स्थान से दूर हटकर किया जाता है। इसका अर्थ होता है कि कार्य करने से पहले सीखना। यह प्रशिक्षण विशेषज्ञों द्वारा संगठन के अंदर या संगठन के बाहर से प्रदान किया जाता है। यह विधि अधिक महँगी और अधिक समय लेने वाली होती है, क्योंकि इसमें एक वातावरण को तैयार किया जाता है जो कि बिल्कुल वैसा हो जैसा कि कार्यस्थल का होता है। तो इसीलिए अधिक समय और अधिक महँगी प्रक्रिया इसे माना जाता है। प्रकोष्ठ प्रशिक्षण इसके अंतर्गत आने वाली एक प्रशिक्षण विधि है। इस प्रणाली में कर्मचारी अपने काम को उन्हीं उपकरणों पर सीखते हैं जिन पर उन्हें काम करना होता है, लेकिन यह प्रशिक्षण वास्तविक कार्यस्थल से हट कर दिया जाता है। उदाहरण के रूप में एक वुड वर्क मान लीजिए कहीं से सीख रहा है कार्य और उसकी मशीनों को, डमी उपकरणों को उसके शिक्षण प्रशिक्षण कक्ष में ही उपलब्ध करा दिया जाता है, ताकि वो सामान का इस्तेमाल करके बार-बार अपनी जो प्रैक्टिस करके उसको वहीं पर सीख सके। एक्चुअली में उस जगह पर या किसी दूसरे व्यक्ति का सामान का नुकसान करके ना सीखे, जबकि जो नकली उपकरण होते हैं उन पर जो है प्रैक्टिस करके कार्य को सीख सके। इस प्रणाली के तहत कक्ष में ही वास्तविक कार्य वातावरण तैयार करके कर्मचारी उपकरणों की नकल का उपयोग किया जाता है। यह सामान्यतः तब किया जाता है जब कर्मचारियों को मूल्यवान तथा हाईटेक मशीनरी को संभालने की आवश्यकता होती है, जैसे कि पायलट प्रशिक्षण। अर्थात जब एक पायलट को किसी कंपनी में नौकरी दे दी जाए और वो वहाँ जाकर के अपने एरोप्लेन को चलाए और वहाँ जाकर नुकसान करे, उससे क्या फ़ायदा? वो तो बहुत सारा बड़ा नुकसान हो जाएगा। इसलिए उस ऐसी स्थिति हो ही ना, इससे बचने के लिए पायलट प्रशिक्षण के लिए जो प्रशिक्षण के लिए विशेषतर रखे जाते हैं एरोप्लेन और वहीं पर उनको प्रैक्टिस कराई जाती है, वो प्रैक्टिस के लिए यूज़ किए जाने वाले उपकरण होते हैं।
जैसा कि मैं अपना एक उदाहरण दूं तो जब हम लोगों की इलेक्शन की ड्यूटी लगती है तो इलेक्शन की ड्यूटी में जो इलेक्शन वोटिंग मशीन होती है, ईवीएम जो होती है, वो हमें अलग से दे दी जाती है कि इसे किस प्रकार आपने उस दिन इस्तेमाल करना है, उसकी उसका प्रशिक्षण हमें दिया जाता है। बार बार उन डमी मशीन्स को हम यूज़ करते हैं और सीख लेते हैं ताकि जिस दिन हमारी वह ड्यूटी हो हम उस दिन कोई भी गलती ना करें, क्योंकि उस दिन की गई गलती या उस दिन की गई चूक हमें बहुत भारी पड़ सकती है। तो इसलिए इस प्रकोष्ठ प्रशिक्षण का विशेष महत्व होता है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे द्वारा पढ़ाया गया नियुक्तिकरण विषय आपको बेहतर तरीके से समझ में आया होगा और ये सभी प्रशिक्षण विधियाँ भी आपको समझ में आई होंगी। धन्यवाद।